आपके सामने है class six English new image chapter nine the special prize. यहाँ पर हम वीडियो में एक्सरसाइज के चूज द करेक्ट आंसर्स के ऑप्शंस को चेक करने वाले हैं और फिर उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, when the shopkeeper complain about him, जब शॉपकीपर ने उसके बारे में कंप्लेन की तो तप्पन किस तरीके से बिहेव कर रहा था? Tappan was respectful but honest. Question second, Tappan was the bad boy of the school but he help the old woman because option number C is right, he was soft hearted and helpful by nature. Question three, early the Tappan early Tappan had been quite rough with ox but he did he put medicine on its broken leg because he knew how to care for animals. Question 4, Tappan was popular with his classmates, yet some of them snickered when he punished because. Tappan अपनी क्लास में मशहूर था, फिर भी कुछ लोग उसका मजाक बनाते थे क्योंकि they were jealous of Tappan because he was popular, क्योंकि वो उससे जलते थे। Question number five, Tappan was given the special prize. Tappan को स्पेशल प्राइज मिला क्योंकि he was really very helpful and kind. अब आ जाते हैं हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स पर। Question number one, how did Mohan guess that the headmaster was angry? Why did the Mohan why did the headmaster send for Tappan? Headmaster sorry Mohan को यह कैसे पता चला कि हेडमास्टर गुस्से में है और हेडमास्टर ने तप्पन को बुलाने के लिए उसे क्यों भेजा? आंसर इसमें Mohan guess from the growl in the voice that the headmaster was very angry. Haren the shopkeeper of Padmuni village had complained to the headmaster that Tappan a number of other boys had thrown stone off his shop the previous evening, so the headmaster sent for Tappan. यानी मोहन को अपने अब मोहन को इन हेडमास्टर की आवाज़ सुनकर, कि उनकी गरजने वाली आवाज़ सुनकर समझ आ गया था कि हेडमास्टर आज बहुत ज़्यादा गुस्से में है, क्योंकि हैरन नाम के एक शॉपकीपर जो पद्मुनी विलेज का एक शॉपकीपर था उसने ये कंप्लेन की थी हेडमास्टर जी हेडमास्टर से कि तप्पन और कुछ लोगों ने मिलकर उसकी दुकान पर पत्थर फेंके हैं पिछली शाम। और what did Tappan done why? Tappan ने क्या किया और क्यों? Tappan had a number of other boys had thrown stone at Haren's shop the previous evening and the Tappan had been the ringleader. Tappan had done so because the shopkeeper changed higher price and gave less. अब देखो तप्पन और कुछ लड़कों ने मिलकर हैरन की हैरन नाम के एक शॉपकीपर की दुकान पर पत्थर फेंके थे पिछली शाम, और तप्पन जो है अपने लोग अपने क्लासमेट या अपने दोस्तों का रिंग लीडर है। तो तप्पन ने इसलिए ऐसा क्यों किया क्योंकि जो शॉपकीपर था वो हायर प्राइस पे सामानों को बेचा करता था और सामान भी कम दिया करता था। उसका पेपर से बना बैग नीचे से भारी होता था जिससे कि ऑब्जेक्ट को परचेस जो ऑब्जेक्ट परचेस करते थे उसमें सामान कम मिलता था, उसका वजन कम होता था। Describe how Tappan control the ox. Tappan ने ऑक्स को कैसे कंट्रोल किया?
पहले तो टप्पन ने रस्सी खरीदी, फिर धीरे से ओक्स के पास गया, एक सही पल देखकर वो उसके ऊपर कूद गया और रस्सी को उसके मुँह पर जकड़ लिया, जैसे कि कोई घोड़े को जकड़ लेता है। उसी तरीके से जब ओक्स को ये हैरानी हुई कि कोई उसके ऊपर बैठा हुआ है तो उसने उछलना कूदना शुरू कर दिया। और फिर तब तक उस टप्पन ने किसी किसी न किसी तरीके से अपनी रस्सी से उसे जकड़ लिया था और अपने आप को बैलेंस बनाकर रखा था उस ओक्स के ऊपर। तो ये आंसर यहीं तक था। क्वेश्चन फोर में पूछा गया है what damage did the incident with the ox lead to कि डैमेज क्या हुआ? मतलब उस घटना से जिसमें बैल से कोई डैमेज हुआ था, वो क्या हुआ था और टप्पन को क्या पनिशमेंट दी गई? जिसमें बताया गया है आंसर में, जब ओक्स ने स्कूल कंपाउंड, जब इस ओक्स स्कूल कंपाउंड में पहुँच गया था तो बहुत सारे बच्चों को चोटें आई। स्कूल की जो बिल्डिंग थी वो भी डैमेज हो गई, जैसे विंडो पेन विंडो पेन्स जो थे बहुत से वो टूट चुके थे। इसके लिए हेडमास्टर ने तप्पन पर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का जुर्माना लगाया। Question five, how did Tappan help the old woman? Tappan ने ओल्ड वुमेन की कैसी मदद की? The old woman old woman जो थी उसको बुखार था, वो ठीक से चल भी नहीं पाती थी और ये देख कर कि एक बूढ़ी औरत बड़ी ही तकलीफ में है, टप्पन ने उसका बैग अपने सिर पर रख लिया और उसका हाथ पकड़कर कहा, चलो मैं आपको घर छोड़ देता हूँ। Question six, what did the headmaster see Tappan do when he was out for a walk? Tappan headmaster ने क्या देखा कि टप्पन क्या कर रहा है जब वो एक वॉक पर निकले? तो हेडमास्टर ने देखा कि वो स्कूल का बुरा लड़का जिसका नाम है टप्पन, एक बूढ़ी भिखारन का हाथ पकड़े उसके बैग को अपने सिर पर रखे ले जा रहा है। और उस पास में जाकर देखा कि दो लड़के उसी की क्लास के नरेन और महेश उस पर हंस रहे हैं। नेक्स्ट है think and answer, whose duty was it to punish the honest shopkeeper, कि डिसऑनेस्ट शॉपकीपर, कि बेईमान दुकानदार को पनिश करने की सज़ा देने की ड्यूटी किसकी थी? क्या जो टप्पन था उसने सही किया था पनिश कर कर और किया या नहीं किया? तो उसका आंसर आपको क्यों में भी देना है कि ऐसा क्यों किया उसने, क्या वो सही है या गलत। तो यहाँ पे हमने बताया है आंसर कि ये ड्यूटी पद्मिनी गांव के गवर्नमेंट या फिर पंचायत की है उस बेईमान शॉपकीपर को सज़ा देने की, और ये बिल्कुल गलत है जो टप्पन ने किया था, क्योंकि उसको नियमों को अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए था। क्वेश्चन सेकंड है, Tappan was a naughty boy but he was good good at heart. Tappan एक नटखट या फिर शरारती बच्चा था पर दिल से बहुत अच्छा था। However thinks that he could have cause other serious harm, हालांकि इसकी वजह से दूसरों को चोटें भी पहुंचते थे। Do you agree the naughty children should be reprimanded for the deeds they do even if they not intended to harm other? क्या आपको लगता है ऐसे शरारती बच्चों को सज़ा देनी चाहिए अगर उनकी इच्छा भी नहीं थी दूसरों को परेशान करने की, अगर वो चाहते भी नहीं तब भी उनसे गलती से हो जाए तो क्या उनसे उन्हें सज़ा देनी चाहिए? तो इस पर हमने लिखा है answer yes, I agree that the naughty children should be reprimanded for the naughty action. यानी शरारती बच्चों को शरारत करने पर सज़ा मिलनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता है, अगर ऐसा वो बार बार करेंगे, दूसरों को चोट पहुंचाएँगे, तो वो अपना डिसिप्लिन खो देंगे, उन्हें के अंदर डिसिप्लिन नहीं रहेगा। तो इसलिए हमें उनको डिसिप्लिन में लाने के लिए ये सब करना पड़ता है। तो यही question answer थे, यहाँ पर ख़त्म होते हैं। मैं question answer फिर से शो कर देता हूँ आपको।